पुलिस ने गस्त के दोराने एक यूवक को चोरी की मोटर साइकल के साथ गिरफतार किया तो दूसरी और मोली जांगरा थाना के अंतरगतर राइपुर कला में स्नैचिंग की वारदात की गुथी को सुल जाया और दो शातिर आरोपियों को हिरासत में ले लिया जिनकी पैचान जिरखपुर के रहने वाले सुप्रीत सिंग और उसके साथ इस सेक्टर बारेपांच कुला के रहने वाले 20 वर्ष या निल की रूप में हुई है पुलिस ने मामले में स्नैचिंग किया गया मोबाइल फोन के इलावा वारदात के समय इस्तमाल किये गया ब्लैक बाजाज पलसर मोटर साइकल भी बरामत कर ली है पक्रे गए दोनों आरोपियों को पुलिस ने जिला अदालत में पेश कर दो दिन का रिमांड हासिल किया है जबकि मामले में तीसरा आरोपी फरार है पुलिस का कहना है कि तीसरे आरोपी की तलाश में पुलिस शापे मारी कर रही है उसको भी जल्द काबू कर डिया जाएगा थाना पुलिस को सूशना मिली थी कि 2 नवंबर को स्नेचिंग की वारदात को अंजाम देने वाले आरोपी एरिया में सक्रिये है मामले की सूशना पाते ही थाना मौली जागरा के प्रभारी इंस्पेक्टर जैवीर सिंगराना की सुपर्विजन में टीम बनाई गई उनकी टीम ने इंफॉर्मेशन के आधार पर आरोपियों को इहरासत में लेकर पूश्ताच की तो उन्होंने मामले का खुलासा किया एक पुलिस ने मामला रिकावर किया है चोरी की और सनैचिंग की वारदातों में पुलिस ने आपके द्वारा पकड़े गए आरोपि क्या कुछ कहेंगे इसमें हमारे बास दो केसिज हैं एक केस में हमने अमन नाम का रष्ट किया है जो मॉली कमप्लक्स का इडाने बागा है जी वो पंच्छोला से चोरी टीवी वी वाइक पे टेक नंबर लगा जी चला रहा है जी उसको हमने हमारी पाटी ने प्रोलिंग टाइम पर रोका तो उसको डपूंज रहे चेक किये थे तो यह पता लगाता है यह नंबर क्रेश प्लिप किया गया और इसको रेस्ट करके हमने आगे पर दर जो डिज्यल के स्टी में बेंच थो रमांड भी हासिल हो ऐसे रारू क्योंगा जो स्नेचिंग का जो केस था हमारे यहां से नूंबर इसमें हमने दो आरपी अरेस्ट किये हैं जी और दो दून का रेमांट राप्त किया है एक अभी अरेस्ट करना बाती है उसके हम लगे हुए अफ़र्स कर रहे हैं उसको अरेस्ट करने के लिए तिक हमें अग्यार पगर हुआ है जो इन्होंने स्नैचिंग की थी वो भाई की स्नैचिंग की थी है कुछ और भी फोल स्नैच किया था अच्छा कुछ कैश भी ता साथा कैश था बारा सुरू पर लिए अच्छा जो दोनों मामलों में जो आरोपी पकड़े हैं के उपर पहले वी कोई क्रमिनल रिकाओड है था ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अध्र प्रकास टीवी और बेल आइकन दबाना ना भूले